ये पाठ तृतीय के प्रिय छात्रों, आपने कुमार संभव में इससे पूर्व तक भगवती पार्वती की शिक्षा विषयक बातों के विषय में जाना। उन्होंने किस प्रकार से अपने गुरुओं से ज्ञान को प्राप्त किया, लेकिन आज हम 31 से 35 श्लोकों की व्याख्या कर रहे हैं, उसमें उसकी युवावस्था के विषय में चर्चा की गई है। आइए हम कुमार संभव के श्लोक 31 से 35 तक के श्लोकों पर व्याख्यान करें और उस पर चर्चा करें। इकतीसवां श्लोक है असंभृतम मंडनमंग यष्टि अनासवाख्यम करणम मदस्य कामस्य पुष्प व्यतिरिक्तमस्त्रम बाल्यात् परम सा साथ वयः प्रपेदे। अथ सा अंगयष्टे असंभृतम मंडनम अनासवाख्यम मदस्य करणम कामस्य पुष्प व्यतिरिक्तमस्त्रम बाल्यात् परम वदः वयः प्रपेदे। अर्थात इसके अनंतर यानी विद्या ग्रहण करने के पश्चात किशोरावस्था के बाद वह पार्वती शरीर रूपी यष्टि के लिए अनायास अलंकरण यानी आभूषण स्वरूप आसव अर्थात मद के बिना ही मदोन्मत्त करने वाली और कामदेव का पुष्प से भिन्न अस्त्र स्वरूप युवावस्था को प्राप्त हुई। यहाँ पर भगवती पार्वती के यौवन का यहाँ पर अधिग्रहण किया गया है। अर्थात इससे पहले किशोरावस्था थी, उस किशोरावस्था में पार्वती ने अपनी विद्या को ग्रहण किया, लेकिन उसके बाद में वे युवावस्था में जो ही प्राप्त हुई हैं तो उसका जो शरीर है, शरीर रूपी जो यष्टि है, यष्टि का मतलब जो दंड है, उसके लिए अनायास वह अलंकरण बन गई है, आभूषण बन गई है। लोगों को आसव पीने से या शराब पीने से नशा होता है, लेकिन आसव के बिना ही मदोन्मत्त करने वाली कौन है? वह भगवती पार्वती है। ऐसा उनका दिव्य स्वरूप है। और कामदेव का जो पुष्प है, उससे भिन्न अस्त्र स्वरूप युवावस्था को प्राप्त हुई है। एक तो कामदेव का अस्त्र होता है जिससे संसार के समस्त प्राणी काम से पीड़ित होते हैं, संतप्त होते हैं, लेकिन भगवती पार्वती को तो उस कामदेव के पुष्प से भिन्न ही युवावस्था रूपी जो अस्त्र वह प्राप्त हुआ है।
इस प्रकार से पार्वती के विषय में यहाँ पर चर्चा की गई है, उसके यौवन के विषय में चर्चा की गई है। कुछ खास शब्द हैं, असंभृतम, न संभृतम इति असंभृतम, न तत्पुरुष समास है। यह संभृतम शब्द जो है, वह सम उपसर्ग पूर्वक भ्रिय धातु से त प्रत्यय करने पर बनता है। इसी प्रकार से मंडन शब्द मंड धातु से ल्युट प्रत्यय करने पर बनता है, जिसका अर्थ होता है मंडयति इति मंड, मंडनम, यानी सजाना, आभूषण। अनासवाख्यम आसव होता है, और न आसवाख्यम इति अनासवाख्यम, न तत्पुरुष है यहाँ पर भी। आसव उपपद पूर्वक ख्या धातु से अच प्रत्यय करने पर यह शब्द बनता है। और कर्ण उपपद, कर्ण जो शब्द है वह क्री धातु से ल्युट प्रत्यय करने पर बनता है। इसी प्रकार से व्यतिरिक्तम यह जो शब्द है वि उपसर्ग पूर्वक और अति उपसर्ग पूर्वक ऋच धातु से क्त प्रत्यय करने पर व्यतिरिक्तम ऐसा शब्द बनता है। फिर कहते हैं महाकवि कालिदास, उन्मीलितम तूलिक एव चित्रम सूर्यांशुभिर्भिन्नमिवारविन्दम बभूव तस्याश्चतुरस्रसौभि वपुर्विभक्तम नवयौवनेन। नवयौवनेन विभक्तम तस्याः वपुः तूलिकया उन्मीलितं चित्रम इव सूर्यांशुभिः भिन्नम अरविंदम इव चतुरस्रशोभि बभूव। अर्थात भगवती जो पार्वती है, उसके यौवन के विषय में आगे चर्चा की जा रही है कि नव यौवन से युक्त उन पार्वती का शरीर तूलिका द्वारा खचित चित्र की भांति तथा सूर्य की किरणों द्वारा विकसित कमल की भांति संपूर्णतया सुशोभित था। कोई एक अंश या एक भाग उनका सुशोभित नहीं हो रहा था, अपितु एक विकसित कमल के समान संपूर्ण रूप से ही उनका जो यौवन है वह सुशोभित हो रहा था। उन्मीलितम उद उपसर्ग पूर्वक मिल धातु से प्रत्यय करने पर इट का आगम होकर के उन्मीलितम शब्द बनता है, जिसका अर्थ वैसे होता है बंद करना। और भिन्नम भिद धातु से क्त प्रत्यय करने पर यह शब्द बनता है। यहाँ पर तकार को नकार आदेश होने पर और फिर दकार को भी नकार आदेश होने पर भिन्न शब्द बनता है। चतुरस्र शोभी, शोभते इति शोभी, जो शोभा पाता है, सुशोभित होता है, वह शोभी कहलाता है। ताच्छिल्ये णिनि, उसके स्वभाव के अर्थ में यहाँ पर णिनि प्रत्यय का विधान किया गया है। विभक्तम वि उपसर्ग पूर्वक भस धातु से प्रत्यय करने पर विभक्त शब्द बनता है। इस प्रकार से इस श्लोक के अंदर जो महत्वपूर्ण शब्द थे उनकी हमने चर्चा की है। फिर आगे महाकवि कालिदास कहते हैं, अभ्युन्नतांगुष्ठ नख प्रभाभिर निक्षेपणाद्रागमिवोद्गिरन्तौ आजहस्तु चरणौ पृथिव्याम स्थलारविंदश्रियमव्यवस्थाम। अर्थात अभ्युन्नतांगुष्ठ नख प्रभाभि निक्षेपणात् रागमुद्गिरन्तौ इव तच्चरणौ पृथिव्याम अव्यवस्थाम स्थलारविंदश्रियम आजहतु। अर्थात ऊपर उठे हुए अंगूठों के नखों की कांति से गमन के समय मानो राग यानी अरुणिमा को उगल रहे हों, ऐसी पार्वती के दोनों चरण पृथ्वी में सचल स्थल कमल की शोभा विकीर्ण कर रही हैं। अब यहाँ इस श्लोक से लेकर आगे सत्रह श्लोकों द्वारा पार्वती के नक्श का वर्णन किया गया है। यानी नाखून से लेकर और शिखा तक का शारीरिक वर्णन करना ही नक्शिक वर्णन कहलाता है। देवताओं के रूप एवं अंग में नक्श प्रारंभ करके शिख तक का वर्णन किया जाता है और मानवों के अंग वर्णन में शिख से नख तक का वर्णन किया जाता है। इस श्लोक में अंगुष्ठ यानी पाद का वर्णन किया गया है, पैर का वर्णन किया गया है। अभ्युन्नत शब्द अभिउपसर्ग पूर्वक और उद उपसर्ग पूर्वक नम धातु से यानी नम धातु से क्तः प्रत्यय करने पर बनता है। निक्षेपणात् ये पंचम्यंत पद है, नि उपसर्ग पूर्वक क्षिप धातु से लुट प्रत्यय करने पर निक्षेपण बनता है और उसका पंचमी का एक वचन का रूप निक्षेपणात् ऐसा बनता है। उद्गिरंत उद उपसर्ग पूर्वक गृह धातु से क्षत्रिय प्रत्यय करने पर उद्गिरत बनता है, उसका द्विवचन का रूप है उद्गिरंतौ। अव्यवस्थाम विगता अवस्था इति ताम अव्यवस्थाम, जिसकी अवस्था चली गई है, व्यतीत हो गई है। इसमें समास अभ्युन्नतश्चासौ अंगुष्ठश्च अभ्युन्नतांगुष्ठ कर्मधारय समास है यहाँ पर। इस प्रकार से भगवती पार्वती के नक्श का वर्णन यहाँ पर प्रारंभ किया गया है। कवि फिर कहते हैं, साराज हंसैरिवसन्नतांगी गतेषु लीलांचित विक्रमेषु व्यनीयत प्रत्युपदेशलुब्धैः आदित्सुभिर्नूपुरसिंजितानि। प्रत्युपदेशलुब्धैः नूपुरसिंजितानि आदित्सुभिः राजहंसैः सन्नतांगी सा लीलांचित विक्रमेषु गतेषु व्यनीयत इव।
इसमें महाकवि कालिदास कह रहे हैं कि प्रत्युपदेश यानी उपदेश के बदले में उपदेश देना वह प्रत्युपदेश कहलाता है। तो प्रत्युपदेश के लोभी तथा पार्वती के नूपुरों की मधुर ध्वनि का ग्रहण करने के इच्छुक राजहंसों से स्तन भार से किंचित झुकी हुई पार्वती ने लीला विलास युक्त गमन की शिक्षा को बदले में ग्रहण किया। अर्थात राजहंसों ने पार्वती के जो नुपुर हैं, पायल हैं, उनसे मधुर ध्वनि की शिक्षा ग्रहण की और पार्वती ने राजहंसों से मंथर गति की शिक्षा प्राप्त की। यहाँ पार्वती और हंस में विद्या विद्या की शिक्षा है। इस श्लोक में पार्वती की गति का वर्णन है। कुछ समस्त पद हैं। सन्नतम अंगम यस्याः सा सन्नतांगी, बहुव्रीहि समास है इसमें। लीला भी अंचिता विक्रमः येषु तेषु लीलांचित विक्रमेषु, बहुव्रीहि समास हो गया है यहाँ पर। और सप्तम्यंत, सप्तमी का बहुवचन का रूप है लीलांचित विक्रमेशु। महाकवि कालिदास ने फिर कहा है, वृत्तानुपूर्वे च नचात दीर्घे जंघे शुभे सृष्टवतस्तदीये शेषांग निर्माण विधौ विधातुः लावण्य उत्पाद्य इवास यत्नः। वृत्तानुपूर्वे च न अति दीर्घे च शुभे तदीये जंघे सृष्टवतः विधातुः शेषांग निर्माण विधौ उत्पाद्ये लावण्ये यत्नः आसः इव। अर्थात पार्वती की गोलाकार अत्यंत बड़ी नहीं, गोपुच्छाकार तथा मंगलमयी जांघों को बनाने वाले विधाता को उसके अवशिष्ट अंगों का निर्माण करने के समय पुनः अधिक लावण्य उत्पन्न करने में मानव यत्न करना पड़ा। यहाँ कुछ खास शब्द आए हैं। सृष्टवतः, सृष्ट धातु से त प्रत्यय करने पर सृष्ट शब्द बनता है, उसमें मतुप प्रत्यय करने पर सृष्टवत और उसका षष्ठी का एक वचन का रूप बनता है सृष्टवतः। तदीय तस्याः इव तदीया, यहाँ पर तत् से छह प्रत्यय करने पर और छह को ई आदेश हो जाता है, उससे तदीय बनता है, उसको स्त्रीलिंग में तदीया, ये टाप प्रत्यय करने पर बनता है।
निर्माण शब्द में निरुपसर्ग है, मा धातु है और ल्युट प्रत्यय लगा है। विधातु शब्द विउपसर्ग पूर्वक धा धातु से त्रिच प्रत्यय करने पर कर्ता के अर्थ में प्राप्त होता है। और उत्पाद्य में उद उपसर्ग है, पद धातु है, निच प्रत्यय होने के कारण से निजंत हो गया, प्रेरणार्थक हो गया और उसको फिर त्वा के स्थान पर ल्यप आदेश होकर के यह शब्द बनता है उत्पाद्य, उत्पन्न करके। इस श्लोक में जंघा का वर्णन किया गया है। समास की बात करें तो वृत्ते च ते अनुपूर्वे च वृत्तानुपूर्वे, इसमें कर्म कर्मधारय समास है। इस प्रकार से महाकवि कालिदास ने कुमार संभव में भगवती पार्वती के यौवन प्राप्त करने पर उसके नखशिख वर्णन को प्रारंभ किया है। हम अगले वीडियो में आगे के नखशिख वर्णन पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।